दोस्तों, ना आपको मोटी रकम खर्च करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही पार्लर जाने की ज़रूरत पड़ेगी। गर्दन, कोहनी, घुटना, अंडर आर्म्स, अपने हाथ पैर को आप जो है घर बैठे बैठे चमका सकते हैं। तो दोस्तों, जो मैं रेमेडी आज आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, उसके इस्तेमाल से कुछ ही मिनटों में आप जो है अपने काले हाथ पैरों को गोरा और खूबसूरत बना सकते हैं। साथ ही साथ फाइन लाइंस, रिंकल्स दूर हो जाएंगी और आपके हाथ पैर ग्लोइंग बनेंगे। साथ ही साथ आपके हाथ पैर जो है मक्खन जैसे मुलायम भी हो जाएंगे। चलिए तो फटाफट से वीडियो को देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। उसके लिए आपको यहाँ पर लेना है एक सैशे शैम्पू का। अगर आपके पास सैशे वाला है तो एक ले लीजिए, अगर आपके पास बॉटल वाला शैम्पू है तो एक चम्मच आप शैम्पू का ले सकते हैं, कोई भी शैम्पू आप यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद आधा छोटा चम्मच आप डाल दीजिए कॉफ़ी पाउडर। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें मिलाना है बेकिंग सोडा। जी हाँ, जो खाने वाला सोडा जिसको हम बोलते हैं, इसको हम मीठा सोडा भी कहते हैं, वो आप यहाँ पर आधा छोटा चम्मच ले लीजिए। एक चम्मच के करीब आपको यहाँ पर टमाटर का रस मिलाना है दोस्तों। ध्यान रखिएगा, इस रेमेडी को केवल आपको अपने हाथ पैरों पर ही इस्तेमाल करना है, बिल्कुल भी आपको अपने चेहरे पर इस्तेमाल नहीं करना है। आप इसको गर्दन पे इस्तेमाल कर सकते हैं, कोहनी, घुटना, अंडर आर्म्स पे इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने काले हाथ पैरों पर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, चेहरे को छोड़ के, क्योंकि चेहरे की जो हमारी स्किन होती है ना दोस्तों, वो काफ़ी सेंसिटिव होती है हमारे हाथ पैरों की स्किन के मुकाबले। अब सभी चीज़ों को जो है अच्छे से मैंने आपस में मिक्स कर लिया है और ये हमारी रेमेडी बन करके हो गई है बिल्कुल तैयार। चलिए अब देख लेते हैं इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो मैं इसे पैरों पर लगा के बता रही हूँ दोस्तों किस तरीके से आपको आपकी पैरों की क्लीनिंग करनी है। इस रेमेडी को थोड़ा-थोड़ा लेना है, दोनों ही पैरों पे आपको डालते हुए अच्छे से आपको रगड़ना है इसको अपने पूरे पैर पे, क्योंकि जब हम चप्पल वगैरह पहनते हैं तो चप्पल के निशान भी हमारे पैरों पे दिखने लगते हैं। धूप के कारण टैनिंग हो जाती है, काली सी परत जम जाती है, तो वो सभी परेशानी आपकी दूर हो जाएगी इस रेमेडी का इस्तेमाल करके। हल्के हल्के से आपको रगड़ना भी है ताकि जो कॉफ़ी पाउडर जो हमने इसमें मिलाई है वो एक स्क्रब की तरह हमारी स्किन पर काम कर सके। अब जैसे ही आपने लगा दिया ना, उसके बाद दो मिनट के बाद में आपको लेना है कोई भी सॉफ्ट सा ब्रश लेना है आपको, ज़्यादा हार्ड ये ब्रश नहीं होना चाहिए, पुराना सा ब्रश ले लीजिए और गीला करते हुए आपको अच्छे से अपने जहाँ पर इस रेमेडी को लगाया उसको रगड़ना है, जिससे कि जो डेड स्किन सेल्स है वो तो निकलेंगे ही, काली सी परत जम जाती है स्किन की वो भी निकल जाएगी, टैनिंग रिमूव हो जाएगी और रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। तो इस वाले स्टेप को आपको ज़रूर से ज़रूर करना है दोस्तों, जिससे कि आपको इसका रिज़ल्ट बहुत तेज़ी से मिलेगा। बस ज़्यादा नहीं, दो मिनट तक रगड़ना है, उसके बाद आपको इसको वॉश कर लेना है। तो दोस्तों मेरे कहने से ना आप भी मेरी सिंपल सी रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। वीडियो यदि आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।